Hello friends, welcome to Optimistic Studies. Optimistic Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम देखने जा रहे हैं नागरिकता का PART 3, CITIZENSHIP का PART 3 देखने जा रहे हैं। इससे पहले हमने PART 1 और PART 2 POLITY में नागरिकता का देखा हुआ है। चैनल में प्लेलिस्ट बनी हुई है INDIAN_POLITY के नाम से, यदि आपने नहीं देखा है तो आप उसमें जा कर के देख सकते हैं। तो आज के टॉपिक में हम डिस्कस क्या करने जा रहे हैं, तो आज हम देखेंगे CITIZENSHIP ACT 1955, नागरिकता अधिनियम 1955। हमने इसे प्रीवियस लेक्चर्स में देखा क्या था उसे हम डिस्कस करेंगे कि हमने क्या-क्या देखा है। उससे पहले यदि आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन रखिए, जिससे हम जो भी वीडियो डालें तो आप तक पहुंचती रहे। चलिए फिर हम सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो PART 1 और PART 2 में हमने नागरिकता में देखा क्या था, तो हमने ये देखा था ये जो नागरिकता CITIZENSHIP है वो इंडियन CONSTITUTION के PART 2 में मेंशन है, भाग 2 में दिया हुआ है। एवं इसमें कौन-कौन से आर्टिकल आते हैं, तो इसमें आर्टिकल नंबर 5 टू 11 आते हैं, अनुच्छेद 5 से लेकर के 11 नागरिकता की बात करता है। फिर उसके बाद 5, 6, 7 और 8, 5, 6, 7, 8 ये क्या बताता है, तो ये बताता है कि 26 जनवरी 1950 यानी कि भारतीय संविधान जब लागू हुआ उस समय किसे किसे नागरिकता दी गई है, ये इन चार आर्टिकल्स में दिया हुआ, इन चार अनुच्छेद में दिया हुआ है। उसके बाद बात आती है कि 26 जनवरी 1950 में के बाद यदि किसी को भारतीय नागरिकता चाहिए तो उसके लिए कौन प्रावधान करेगा, तो बता दिया गया है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 11 में बताया गया है कि संसद को हम ये शक्ति देते हैं, पार्लियामेंट को, parliament shall have the power to legislate, यानी कि किस पे वो लेजिस्लेट कर सकते हैं, किस पर कानून बना सकते हैं कि 26 जनवरी 1950 के बाद जिस किसी को भी नागरिकता देनी है तो उसकी संपूर्ण शक्ति भारतीय संसद के पास है। तो भारतीय संसद कानून बना सकते हैं कि किसे नागरिकता देनी है एवं किसकी नागरिकता ले लेनी है। इसी संदर्भ में इंडियन पार्लियामेंट ने यानी कि भारतीय संसद ने 1955 में, 1955 में एक कानून बनाया, एक अधिनियम को पारित किया और उस अधिनियम का क्या नाम है, तो उस अधिनियम का नाम है नागरिकता अधिनियम 1955, CITIZENSHIP ACT 1955। CITIZENSHIP ACT 1955 में दिया क्या है, तो CITIZENSHIP ACT 1955 में दिया है acquisition of citizenship and loss of citizenship after the commencement of the constitution. What does it mean? इसका मतलब ये होता है कि भारतीय संविधान लागू होने के बाद जिस किसी को, जिस किसी की भी नागरिकता किस तरीके से अधिग्रहण की जा सकती है, यानी कि अधिग्रहित की जा सकती है, यानी कि दी जा सकती है, एवं किस तरीके से नागरिकता छीन ली जाती है, यानी कि नुकसान हो जाता है या फिर वापस ले ली जाती है। तो दो बातें इस अधिनियम में बताई गई हैं। क्या बताई गई हैं कि किस तरीके से 26 जनवरी 1950 के बाद किसको किसको नागरिकता दी जाएगी, दी जाएगी एवं किसकी किसकी नागरिकता ले ली जाएगी। तो तरीका बताया गया है इसमें। तो ये किस तरह, पहले हम देखते हैं एक्विजिशन ऑफ CITIZENSHIP, नागरिकता का अधिग्रहण। एक्विजिशन मतलब होता है कि किस तरीके से हम ले सकते हैं, एक्वायर कर सकते हैं। हमें भारतीय नागरिकता चाहिए, कैसे आप बताइए। यानी कि यदि पूछा जाए ना कि हाँ, या आप कहीं जा रहे हैं तो आप बोलेंगे कि हमको भारतीय नागरिकता चाहिए, हम कैसे कैसे ले सकते हैं बताइए। तो इसमें बताया गया है कि 5 तरीके हैं जिसके द्वारा भारतीय नागरिकता दी जा सकती है। वो कौन-कौन से 5 तरीके हैं, यानी कि birth, descent, registration, naturalisation and incorporation of territory. इसका मतलब ये होता है जन्म के आधार पर, वंश के आधार पर, पंजीकरण के आधार पर, प्राकृतिकरण के आधार पर एवं क्षेत्र के समावेश के द्वारा। ये 5 तरीके हैं जिसके द्वारा किसी को भी भारतीय नागरिकता मिल सकती है। एक एक करके सबको हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात आती है बाय बर्थ, कैसे कोई जन्म से भारतीय नागरिक है। तो इसमें बताया गया है कि 26 जनवरी 1950 को या उसके बाद, 26 जनवरी 1950 को या उसके बाद, लेकिन 1 जुलाई 1987 से पहले यदि कोई भारत में पैदा हुआ है तो उसे भारतीय नागरिकता मिल जाएगी, उसे भारतीय नागरिकता मिल जाएगी, भले ही उसके माता-पिता की राष्ट्रीयता कुछ भी हो, भले ही उसके माता-पिता कहीं के भी हो। यदि वो कोई भी व्यक्ति 26 जनवरी 1950 को या उसके बाद जन्मा है, लेकिन, लेकिन बोला गया, और वो लेकिन क्या है, 1 जुलाई 1987 से पहले जन्मा हो, तो उसके माता-पिता की नागरिकता नहीं देखी जाएगी कि वो उसके माता-पिता कहाँ के हैं या कहाँ के नहीं हैं। यदि वे-, वो व्यक्ति यहाँ जन्मा है तो बिल्कुल वो भारतीय नागरिक है, कहलाएगा जन्म से, जन्म से। फिर उस, यानी कि a person born in India on और after 26 January 1950 but before 1 July 1987 is a citizen of India by birth, by birth irrespective of the nationality of his parents. दूसरी बात आती है कि a person born in India on और after one first July 1987 is considered as a citizen of India only if either of his parent is a citizen of India at the time of his birth. लेकिन ये बोले 1 जुलाई 1987 से पहले, लेकिन ऐसा हो कि 1 जुलाई 1987 को या उसके बाद यदि कोई भारत में पैदा हो तो क्या होगा? तो बोला गया तो यदि को या उसके बाद, यानी कि 1 जुलाई 1987 को या उसके बाद कोई भारत में जन्मा है तो उसके लिए कंडीशन है कि उसके माता पिता से कोई एक भारत का नागरिक हो, तब ये अनिवार्य हो जाएगा कि या तो माता या तो पिता, दोनों में से कोई एक भारतीय नागरिक होना अनिवार्य है, तब आपको जन्म के आधार पर नागरिकता दी जाएगी। ठीक, फिर उसके बाद बात आती है further those born in India on और आफ्टर दिसंबर 3 2004, यानी कि 3 दिसंबर 2004 are considered citizens of India only if both of their parents are citizen of India और one of whose parent is a citizen of India and other is not an illegal sorry illegal migrant at the time of their birth. यानी कि हमें अभी क्या समझ में आया, उस पेज में हमने क्या देखा, हमने ये देख लिया कि 26 जनवरी 1950 को या उसके बाद, लेकिन 1 जुलाई 1987 से पहले, बिल्कुल हमने ये देखा, तब भारतीय नागरिक हैं। ऐसी कंडीशन में माता-पिता की राष्ट्रीयता नहीं देखी जाएगी कि तुम्हारे माता-पिता कहाँ से हैं, बस व्यक्ति को जन्म के आधार पर घोषित कर दिया जाएगा कि तुम जन्म के जन्म आधार पर तुम भारतीय नागरिक हो। लेकिन यदि किसी का जन्म 1 जुलाई 1987 को या उसके बाद में हुआ तो माता-पिता में से किसी एक की नागरिकता ज़रूर देखी जाएगी। क्या जन्म के समय तुम्हारे माता-पिता में से कोई एक क्या भारतीय नागरिक था? यदि था तो तुम्हें भी हम जन्म के आधार पर भारतीय नागरिक होने का दर्जा देते हैं। फिर उसके बाद बात आती है, यदि किसी का जन्म 3 दिसंबर 2004 को या उसके बाद हुआ तो क्या होगा? तो उसके लिए कंडीशन हो जाएगी कि माता-पिता में से दोनों ही, दोनों ही भारतीय नागरिक होना अनिवार्य है। पहली कंडीशन है, ठीक है, पहली कंडीशन माता-पिता दोनों ही भारतीय नागरिक होना अनिवार्य है, तब हम तुम्हें मानेंगे कि तुम भारतीय नागरिक हो। फिर दूसरी बात बता दी गई इसमें कि ऐसा करो, माता-पिता में से यदि कोई एक भी यदि भारतीय नागरिक है तो भी चलेगा, लेकिन जो दूसरा है, जो दूसरा है वो जो है क्या नहीं होना चाहिए, तो वो अवैध प्रवासी नहीं होना चाहिए। अभी अवैध प्रवासी मतलब क्या होता है? अवैध प्रवासी वो होता है जैसे कि कोई आया है हमारे देश में without any legal documents, without any legal passport visa, बिना किसी वैध पासपोर्ट वीज़ा या डॉक्यूमेंट के बिना यदि कोई आ गया, या फिर उसके पास वैध वीज़ा पासपोर्ट डॉक्यूमेंट्स तो हैं लेकिन वो जितनी अवधि के लिए आया था वो अवधि उसकी एक्सीड कर दी कर गई है, यानी कि वो ज़्यादा समय तक भारत में रुक गया है, अब वो तो उसका जो जितने दिन के लिए आया था वो तो एक्सपायर हो चुका है, तो भी वो क्या कहलाएगा, वो अवैध प्रवासी कहलाता है। ये दो कंडीशंस होते हैं, ठीक है, कि अवैध प्रवासी कौन होते हैं। तो क्या बोला गया, या तो तुम्हारे, पहली बात, तुम्हारे दोनों ही माता पिता क्या होने चाहिए, भारतीय नागरिक होने चाहिए। कब? यदि तुम्हारा जन्म 3 दिसंबर 2004 को या उसके बाद में हुआ है तो। फिर उसके बाद यदि माता पिता में से कोई एक भारतीय नागरिक है तो भी चलेगा, लेकिन जो दूसरा है वो अवैध प्रवासी ना हो तो भी हम तुम्हें भारतीय नागरिक होने का दर्जा दे देते हैं। ये होती है तीन कंडीशन जिसके द्वारा क्या मिलता है, जन्म के आधार पर भारतीय नागरिकता मिलती है। अब आप अपनी अपनी कैटेगरी को डिसाइड कर लीजिए कि आप कौन सी कैटेगरी के हैं, कि हम तो सभी जन्म के आधार पर हैं कि जन्म, जन्म से ही हम भारतीय नागरिक हैं, तो वो कौन सी कैटेगरी में हम आते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल ये सब पूरी कंडीशन है जहाँ जहाँ पे बता दिया गया है कि कौन कब कैसे भारतीय नागरिक हो सकता है, ठीक है। इसमें जो हमें याद एक चीज़ करना है वो क्या करना है, the children of foreign diplomats posted in India and enemy aliens can not acquire Indian citizenship by birth. इसका क्या मतलब होता है, जैसे कि राजदूत, विदेशी राजदूत हमारे देश में रहते हैं तो उनके बच्चे, या फिर दुश्मन एलियंस, तो हमने ये एलियंस वाला देखा है टॉपिक, बिल्कुल हमने, यदि आपने नहीं देखा है तो पार्ट वन और पार्ट टू को ज़रूर प्रीफर कीजिए, तो ये क्लियर हो जाएगा आपको, ठीक है। तो क्या बताया गया, जो बाहर जो विदेशी दूतावास होते हैं, जो उनके बच्चे होते हैं, ठीक है, राजदूत जिसे हम बोलते हैं, ठीक, तो विदेशी जो राजनयिक होते हैं उनके बच्चे या फिर दुश्मन एलियंस के बच्चे, इनको जन्म के आधार पर भारतीय नागरिकता नहीं दी जा सकती, इनको नहीं मिलती है जन्म के आधार पर भारतीय नागरिकता। भारतीय नागरिकता के लिए अभी हमने जो तीन कंडीशन देखी है कि जन्म के आधार पर भारतीय नागरिकता कैसे मिल सकती है, केवल ये तीन तरीके से भारतीय नागरिकता मिल सकती है, ठीक है। इसके हम आगे कंटिन्यू करते हैं।